नमस्कार, आप देख रहे हैं Doordarshan Kisan. मैं हूं मोनालिसा। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम वाद संवाद में। एक ऐसा कार्यक्रम जिसमें हम खेती किसानी से जुड़े किसी गंभीर मुद्दे को मंथन के जरिए दिशा देने की कोशिश करते हैं। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और उनके नेतृत्व वाली सरकार किसानों की आय 2022 तक दुगनी करने के लिए हर संभव कोशिश कर रही है। इन कोशिशों में और एक मजबूत कड़ी ढाई महीने का कृषि कल्याण अभियान है। इस अभियान में देश के उन 112 जिलों को शामिल किया गया जो नीति आयोग की कसौटी पर खेती किसानी के हिसाब से पिछड़े हैं, ताकि इस अभियान से जुड़कर वे अपने आप को सबल और सक्षम बनाकर अपनी आय 2022 तक दुगनी करने के लिए दमखम के साथ आगे बढ़ सकें। प्रगति की आकांक्षा रखने के कारण ही इन्हें आकांक्षी जिले भी कहा गया। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के वरिष्ठ अफसरों की अगुवाई में चल रहे इस अभियान में विज्ञान, वित्त, शिक्षण प्रशिक्षण के जरिए किस तरह काम हो रहा है और इसके नतीजे क्या रहे, इस पर वाद संवाद करेंगे कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय में कृषि आयुक्त डॉक्टर सुरेश मल्होत्रा, संयुक्त सचिव श्री उपमन्यु बसु, अपर आयुक्त डॉक्टर वंदना द्विवेदी।
नमस्कार।
भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद में सहायक महानिदेशक कृषि विस्तार डॉक्टर वेद प्रकाश चहल, वरिष्ठ कृषि पत्रकार और जागरण के उप ब्यूरो प्रमुख श्री एस पी सिंह, आप सभी का Doordarshan Kisan पर स्वागत है। इसके साथ ही स्वागत है इस अभियान को जमीन पर उतारने वाले कृषि विज्ञान केंद्र उधम सिंह नगर के कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर चंद्रेश्वर तिवारी, मेवात के डॉक्टर भरत सिंह और डॉक्टर कविता बिष्ट और साथ ही आकांक्षी जिले मेवात के किसानों का। तो वाद संवाद का सिलसिला शुरू करने से पहले आइए देखते हैं एक रिपोर्ट।
किसानों की आय 2022 तक दोगुनी करने के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जो अथक प्रयास कर रहे हैं, उसी की कड़ी में कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने 1 जून 2018 से 15 अगस्त 2018 तक यानी ढाई महीने लंबा कृषि कल्याण अभियान चलाया है। इसके तहत किसानों को नई नई तकनीक अपनाने और आय बढ़ाने के तौर तरीके अपनाने के लिए सहायता और सलाह दी जा रही है।
ये अभियान देश के 27 राज्यों के 112 आकांक्षी जिलों के 1000 से अधिक आबादी वाले 25 गांवों में चलाया जा रहा है। इन गांवों का चुनाव नीति आयोग की सलाह से किया गया है। अभियान में कृषि विज्ञान केंद्र को जिले के सभी 25-25 गांवों में कार्यक्रम को लागू करने में साझेदारी के लिए कहा गया है। इसके तहत कई महत्वपूर्ण काम किए जा रहे हैं, जैसे सभी किसानों में मृदा स्वास्थ्य यानी सॉइल हेल्थ कार्ड देना, खुरपका और मुंहपका रोग से बचाव के लिए 100 प्रतिशत बोवाइन टीकाकरण, भेड़ और बकरियों में बीमारी से बचाव के लिए 100 फीसदी कवरेज, दलहन और तिलहन की मिनी किट का वितरण, प्रति परिवार पांच बागवानी, कृषि वानिकी, बांस के पौधों का वितरण, प्रत्येक गांव में जैविक खाद के लिए 100 नाडेप पिट बनाना, पशुओं के कृत्रिम गर्भाधान के बारे में जानकारी देना, सूक्ष्म सिंचाई से जुड़े कार्यक्रमों का प्रदर्शन, बहुफसली कृषि के तौर तरीकों का प्रदर्शन, एकीकृत फसल के तौर तरीकों के बारे में जानकारी देना, किसानों को नई नई तकनीक की जानकारी देना, मधुमक्खी पालन, मशरूम की खेती और गृह उद्यान के लिए प्रशिक्षण। इन कार्यक्रमों में महिला प्रतिभागियों को प्राथमिकता दी जा रही है। अगर राज्यवार बात करें तो झारखंड के 19 जिले, बिहार के 13, छत्तीसगढ़ और ओडिशा के 10-10, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के 8-8, असम के 7, राजस्थान के 5, महाराष्ट्र के 4, आंध्र प्रदेश तेलंगाना के 3-3, जम्मू कश्मीर, पंजाब, कर्नाटक, गुजरात, उत्तराखंड और तमिलनाडु के 2-2, जबकि केरल, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तर पूर्व के सातों राज्यों से एक एक जिले का चयन किया गया है, ताकि हर पिछड़े जिले का किसान समृद्ध होकर अपनी आय दोगुनी करने की दिशा में तेजी से बढ़ सके।
तो अभी आपने रिपोर्ट देखी, आइए चर्चा की शुरुआत करते हैं वरिष्ठ कृषि पत्रकार श्री एस पी सिंह से। एस पी सिंह जी, कृषि के क्षेत्र में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जैसी सक्रियता के उदाहरण देखने को नहीं मिलते। कृषि कल्याण अभियान से प्रधानमंत्री श्री मोदी क्या हासिल करना चाहते हैं?
देखिए, प्रधानमंत्री की नज़र किसानों पर, देश के उन खेतिहर वर्ग पर, उस साठ सत्तर परसेंट की आबादी जो गांव में रहती है, जिसकी जो पूरी तरह से खेती पर आधारित है और खेती पर ही इस देश की पूरी अर्थव्यवस्था की रीढ़ गांव गिराव और खेती पर, तो ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत करने की सबसे बड़ी स्थिति है गांव है, और गांव अगर मजबूत होगा तो देश मजबूत होगा, देश की अर्थव्यवस्था मजबूत होगी, कल कारखाने तेज चलेंगे और उसमें प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर चलेगा, ट्रेडिंग चलेगी।
जी। जी। हम्म।
आ, हमारा जितना टोटल पूरी अर्थव्यवस्था के जितने भी अंग हैं, जीडीपी में जिसकी भी हिस्सेदारी है, जो भी है, वो सारे पहिया एक साथ चलेंगे अगर वो किसान का खेत में पैदावार होगी, किसान खुशहाल होगा, किसान की जेब में पैसा होगा तब होगा।
जी। हम्म। जी।
क्योंकि सत्तर फीसदी आबादी अगर कमजोर रहती है, गरीब रहती है, या उसकी जेब में पैसे नहीं है, या उसकी परचेजिंग पावर, खरीद करने की शक्ति, उसकी क्षमता नहीं है, तो इस देश की अर्थव्यवस्था नीचे जाएगी।
हम्म।
यही वजह थी कि आप पिछली सरकार में देखेंगी कि Agriculture पूरी तरह से माइनस में जा रही थी, ग्रोथ रेट उसकी माइनस में थी।
हम्म। बिल्कुल।
आज स्थिति है कि 4.2 परसेंट पर, मतलब ग्रोथ रेट 4.2 है, और सरकार का मानना है कि इसे हम बढ़ा के 6 परसेंट तक कम से कम ले जाएं, ताकि ये किसानों के पास पैसा आएगा तो देश खुशहाल होगा और देश के किसान खुशहाल होंगे।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, और इसके लिए खास तौर पर 112 जिलों को चिन्हित किया गया आकांक्षी जिलों के तौर पर। डॉक्टर मल्होत्रा जानना चाहेंगे कि कृषि कल्याण अभियान से कृषि के क्षेत्र में किस तरह की आकांक्षाओं की पूर्ति होगी?
जैसा कि आपको नाम से ही इसमें एक स्पष्ट हो रहा है कि आकांक्षी जिले, क्योंकि ये इस प्रकार के जिले हैं जिनको एक प्रकार से ये चुना गया है कि ये अन्य जिलों की तुलना में थोड़ा पीछे हैं, तो उनको ये आकांक्षा रखनी है जो अच्छे जिले हैं उनको हमको उस बर, उसके बराबरी में जो है हम लोगों को लाना है।
जी। हम्म। बिल्कुल।
तो इसके लिए जो एक नीति आयोग ने इस प्रकार का एक इसका एक डॉक्यूमेंट भी तैयार किया जिसमें ये कहा कि हम कैसे जो है जितने भी ये हमारी आकांक्षी जिले हैं इनको जो हम कैसे ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं Agriculture में, और इस क्योंकि वो Agriculture के माध्यम से ही संभव है।
बिल्कुल। हम्म।
और उसमें वैसे तो देखा जाए बहुत सारे मुद्दे हैं, लेकिन Agriculture का जो योगदान है उसमें 20 प्रतिशत रखा गया है, 30 प्रतिशत योगदान जो है वो स्वास्थ्य और एजुकेशन पर रखा गया है, इस प्रकार का 30 प्रतिशत का योगदान जो है एजुकेशन पर रखा गया है।
जी जी। हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार से सभी को जो है प्रतिनिधित्व दिया गया है।
जी। हम्म।
तो कृषि का अपने आप में एक बड़ा महत्वपूर्ण स्थान है कि अगर हमें जितने भी आकांक्षी जिले हैं उनका कायाकल्प करना है तो वो कृषि के माध्यम से ही संभव है।
बिल्कुल। जी जी। हम्म।
तो कृषि का जो एक
बिल्कुल, और साथ ही इसमें पशुपालन और डेयरी की भी बहुत बड़ी भूमिका होगी। तो उपमन्यु बसु जी, आपसे जानना चाहेंगे कि इस अभियान के जरिए ये जो क्षेत्र है पशुपालन और डेयरी का, इसमें किस तरह के कार्य किए गए, किस तरह से इस भूमिका को निभाया गया?
देखिए, पशुपालन में जो दो रोग है, पशु रोग है, जो जिसे हम खुरपका मुंहपका कहते हैं, या अंग्रेजी में उसको एफएमडी कहते हैं, फुट एंड माउथ डिजीज़।
हम्म। जी। जी जी।
ये जो रोग है ये जानवर को मारती नहीं है, मगर उसका जो क्षमता है दूध देने की, ये सारा नष्ट कर देती है।
हम्म।
और ये इसको एक इकोनॉमिकली इम्पोर्टेंट, मतलब जो कि आर्थिक तौर से कोई भी किसान को बिल्कुल नष्ट कर देती है।
हम्म। जी।
तो इसके लिए पहले जैसे जब शुरू हुआ था कुछ आठ राज्यों में ही ये हुआ था, अब जो है सरकार ने इसको सारे राज्यों में लगाया है।
हम्म। हम्म। जी।
नंबर वन, कृषि कल्याण अभियान में जैसे मेरे दोस्त ने कहा कि यहाँ ये जो ज़िले हैं जिनको चुना गया है, इसमें कि हमारा जो लक्ष्य है कि सारे पशु जो भी एलिजिबल है, कहने का मतलब है कि देखिए कुछ पशु ऐसे हैं कि जिनको ऑलरेडी एक एफएमडी का डोज चल गया है, उसको तो आपको निकालना पड़ेगा, मगर बाकी जो पशु है इनको सरकार से हम टीकाकरण करा रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म। ठीक है। हम्म हम्म। ठीक है, बिल्कुल। तो अभी तक तो कृषि कल्याण अभियान के उद्देश्यों पर हमने विस्तार से चर्चा की, अब इसके कामकाज पर आते हैं। तो डॉक्टर वंदना द्विवेदी जी आपसे जानना चाहेंगे कि आ, किसकी जिम्मेदारी क्या रही इस पूरे कामकाज में और जिस तरह से ये अभियान चलाया जा रहा है आ, इसे आप किस तरह से आंकती हैं?
देखिए, हमारा देश जो कृषि प्रधान देश है और कृषि तब तक अधूरी है जब तक उसमें उसके जो पशु हैं वो शामिल ना हो। तो इस पूरे प्रोग्राम में ये ध्यान रखा गया है कि एक तो खेती कैसे अच्छी हो और लागत कैसे कम हो और जो पशुपालन कैसे अच्छा हो, उनकी उपज ज़्यादा कैसे उनसे ज़्यादा, अगर जैसे गाय भैंस हैं तो कैसे ज़्यादा दूध उत्पादन हो, या छोटे जानवर हैं जैसे बकरी वगैरह है तो उनका कैसे वो बीमारियों से मुक्त रह सकें और उनको अच्छा उत्पादन भी हो।
जी। जी। हम्म।
तो ये सारा ध्यान इसमें इस इस प्रोग्राम में पूरा ही रखा गया है, क्योंकि ये जैसे कि इसका नाम ही है कि आकांक्षी ज़िले हैं तो इनको मुख्य धारा में लाने के लिए एक प्रयास है।
हम्म।
तो उस प्रयास में जब जब किसान के पास अच्छी उपज होगी और उनकी उपज की खेती की लागत कम होगी और उनके साथ जो भी पशुपालन है, दूध दही के अच्छा होगा उनके पास, तो उनकी खुशहाली होगी।
जी। हम्म। बिल्कुल।
तो इस तरह से उनको ऊपर लाने की कोशिश की गई है। तो इसलिए जो प्रोग्राम में हमने आठ नौ प्रोग्राम्स रखे हुए हैं, एक्टिविटीज़ रखी हैं, तो इसमें इस बात का पूरा ध्यान रखा गया है।
हम्म। जी बिल्कुल। डॉक्टर चहल, जहां मंत्रालय नीति निर्धारण करता है, वहीं इस अभियान को जमीन पर उतारने का काम कृषि विज्ञान केंद्र कर रहे हैं। कृषि विज्ञान केंद्रों के कामकाज का आकलन आप कैसे करते हैं?
देखिए, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने देश में 700 कृषि विज्ञान केंद्र खोले हुए हैं। हर ज़िले में लगभग एक कृषि विज्ञान केंद्र है।
जी।
कुछ ज़िले ऐसे बचे हैं जिनमें अभी कृषि विज्ञान केंद्र खोलना बाकी है।
हम्म।
जो ये हमारे आकांक्षा वाले जो 112 ज़िले हैं, इनमें कृषि कल्याण अभियान जो चलाया गया है, इसकी अगुवाई करने का मौका कृषि विज्ञान केंद्रों को दिया गया।
हम्म।
ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया गया कि, कि जिला स्तर पर जितने भी विभाग हैं उनके अधिकारी और हमारे कृषि विज्ञान केंद्र के जो प्रभारी हैं वो वैज्ञानिक, उन और वैज्ञानिकों का जो समूह जो कृषि विज्ञान केंद्र पर है वो वो सभी ने मिलकर के पूरी योजना जो भारत सरकार ने जो दिशा निर्देश दिए उनके अनुसार पूरे जिले में सभी कामों को पूरी जो है एक मेल तालमेल बिठा करके जो है इस अभियान को चलाने में अगुवाई का काम किया है कृषि विज्ञान केंद्र ने।
जी। हम्म। जी जी। हम्म। जी। बिल्कुल, तो कृषि विज्ञान केंद्रों ने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब डॉक्टर मल्होत्रा आपसे ये जानना चाहेंगे कि इस अभियान में राज्य सरकारों की किस तरह की भूमिका है और किसानों को किस तरह की वित्तीय सहायता दी जा रही है?
जैसा कि अभी हमने बताया कि इसमें 27 जो राज्य हैं उनको चुना गया है और उसमें भी फिर आप देखेंगे तो 112 जिलों को जो है चिन्हित किया गया है, जिसमें करीब करीब 272 गांव कुल मिलाकर के जो है वो राज्य सरकारों के जो है मदद से जो पहले हम लोगों ने उनको चिन्हित किया गया कि उनकी जो अभी वर्तमान में जो उनकी स्थिति क्या है और उनको आगे हमें कहाँ तक ले जाना है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो राज्य सरकारों के माध्यम से जो है इस कार्यक्रम का जो है हम लोगों ने इम्प्लीमेंटेशन किया, जिसको हम कृषि कल्याण अभियान कहते हैं।
जी।
उस कृषि कल्याण अभियान के अंतर्गत नौ मुख्य बिंदुओं की जो है पहचान की गई और राज्य सरकारों के साथ मिलकर के जो वहाँ पर उनके डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स हैं, उनके माध्यम से जो है हम लोगों ने वहाँ पर नोडल ऑफिसर का चुनाव किया गया।
हम्म। हम्म।
हर जिले का अपने आप में एक नोडल ऑफिसर है और उन नौ बिंदुओं के बारे में उनको बताया गया कि कृषि से संबंधित जो ये नौ बिंदु हैं, जिसमें मुख्यतः जैसे भूमि में जो मिट्टी की जांच का कराने की बात है, उसमें मिट्टी की जांच भी किसान कराए, जिससे कि जो जितने भी हमारे संसाधन हैं उनका समुचित प्रयोग हो सके, जितने भी इनपुट हैं उनका समुचित प्रयोग हो।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
इसके साथ जो है ये भी कहा गया कि जो प्लांटिंग मटेरियल है, जो पौध सामग्री है, अच्छी प्रकार की पौध सामग्री जो है किसानों को उपलब्ध हो और जो नई किस्में बनती हैं उनके मिनी किट, बीज के जो मिनी किट है वो किसानों तक पहुंचे।
जी। हम्म, हम्म।
इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे जो केंद्र के बिंदु हैं जिससे कि किसान उन पर अगर वो ट्रेनिंग लेता है और उस उनका जो व्यवसायिक जो स्तर है वो भी इम्प्रूव होगा, जिसमें मधुमक्खी पालन भी आता है।
जी। हम्म।
और उसके साथ साथ जो है दूसरा जो एक प्रकार से मशरूम की जो खेती है और साथ साथ में और भी इस प्रकार के जो विकल्प है उन पर कृषि विज्ञान केंद्र के माध्यम से उन पर ट्रेनिंग दी जाती है।
ठीक है। हम्म। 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 ठीक है।
साथ में कृषि विज्ञान केंद्रों को चुना गया जिनके माध्यम से जो माइक्रो इरिगेशन सिस्टम्स है उन पर डेमोन्स्ट्रेशन हो और किसानों को उनके लाभ के बारे में पता लगे कि इसका जो लाभ है इससे पानी की बचत होगी।
हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। ठीक। हम्म।
इस प्रकार के प्रदर्शन जो है प्लॉट्स जो है वो भी उनका भी जो है उसमें रखा गया और साथ में फार्म इंप्लीमेंट्स जो ये एक बिंदु था और एनिमल साइंस के बारे में जितने भी पशु पालन से संबंधित बातें हैं वो हमारे साथी ने पहले बताई हैं, वो भी उसमें सब लिखा है।
हम्म, हम्म। ठीक। अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी, बिल्कुल, उसके बारे में आगे भी बात करेंगे। एस पी सिंह जी, अभी तक जो इस अभियान के उद्देश्य और कामकाज के बारे में बात हुई, कोई खास टिप्पणी करना चाहेंगे आप इसमें?
देखिए, आकांक्षी जिले हैं जो वंचित हैं, पिछड़े हैं, जो बहुत वहां पर भूमिहीन किसानों की संख्या सबसे ज्यादा है, या सीमांत या मझोले किस्म के, छोटे या मझोले किस्म के।
जी। हम्म। जी।
उन ये पशुपालन इसलिए वहां ज्यादा जरूरी हो जाता है कि छोटे किसान की सबसे बड़ी आय का साधन होता है पशुपालन।
बिल्कुल।
अगर उसके पास खेती नहीं भी है तो पशुपालन से वो अपना कामकाज चला सकता है, अपनी आमदनी बढ़ा सकता है।
हम्म। जी।
अगर उसके पास खेती है तो भी उसकी स्थिति और बेहतर हो सकती है।
जी।
इसलिए पूरा जोर उस पर है। जैसे अभी मेवात के किसान आए हुए हैं, तो सीधा सा मतलब है कि मेवात की जमीन में जो पानी है वो खारा है, वहां पे प्रोडक्टिविटी उसकी बहुत खराब है, उसकी उत्पादकता इतनी खराब है कि हमें लगता है कि हरियाणा जहां टॉप पे चलता है प्रोडक्टिविटी में, उसके मुकाबले मेवात बहुत बुरे हाल में है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे किसानों को अभी मैं आपको बताऊं कि आज हम आप चर्चा कर रहे हैं, सरकार सोच रही है, वैज्ञानिक बता रहे हैं, लेकिन वहां के किसान सर्वाधिक तौर पर जितना मैं जानता हूं, जितना मैं जाके मेवात में देखा है, वहां के किसान अभी भी सबसे ज्यादा पशुपालन पर ही जोर देते हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
लेकिन मुश्किल क्या है पशुपालन की इस देश में कि आ, अभी डॉक्टर बसु बता रहे थे कि एफएमडी से हम मुक्त हो गए हैं, पूरे देश में हमने अभियान चलाया है, पहले कुछ देशों कुछ स्टेट्स में था, अब सारे स्टेट्स और सारे डिस्ट्रिक्ट ले लिए गए हैं।
हम्म। जी, जी, जी।
लेकिन दुर्भाग्य है इस देश का कि जहां पर सात हजार से ज्यादा पशु चिकित्सकों की जरूरत है, वेटनरी डॉक्टरों की, उसमें से सिर्फ साढ़े तीन हजार हमारे पास संख्या है इस देश में।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
ये आंकड़ा है नीति आयोग का।
हम्म।
दूसरा आंकड़ा है कि साइंटिस्ट जो हमें चाहिए पशु चिकित्सा विज्ञान में, वेटनरी साइंस, इसमें वेटनरी साइंस में, उसके लिए वहां भी स्थिति यह है कि साढ़े सात हजार साइंटिस्ट की कमी है, जरूरत है, और हमारे पास सिर्फ तीन हजार हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो जो आधे से भी ज्यादा स्थिति यह है कि पूरे देश, पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा पशु इंडिया में पाए जाते हैं, भारत में होते हैं।
ठीक है। हम्म, हम्म। ठीक है, मेरे ख्याल से उपमन्यु बसु जी को जवाब देना चाहते हैं आपके इस सवाल।
नहीं, एक मैं एक, एक चीज और जोड़ दूं, एक तो पहले इनकी कमी है, दूसरी सबसे बड़ी फॉडर की कमी है।
हम्म।
हमारे पास चारे नहीं है, हमारे पास चारा की सबसे ज्यादा कमी है।
जी। हम्म।
ड्राई मतलब सूखा जो चारा होता है वो बारह परसेंट तक कम है, कंसंट्रेट जिसको वो चूनी खली ये होता है वो पैंतीस परसेंट तक कम है।
हम्म। ठीक है। हम्म।
यही स्थिति कमोबेश लगभग इतना ही आ, हरे चारे की कमी है।
हम्म।
जरा सोचिए, आधे पेट खा के कोई पशु कितना प्रोडक्टिविटी देगा, कितना उत्पादन करेगा।
हम्म।
इस देश के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है।
ठीक है। तो क्या उपमन्यु बसु जी इन तमाम मुद्दों को कृषि कल्याण अभियान में शामिल किया गया है?
चारागाह खत्म हो गए।
हाँ, पहले तो मैं बता दूं कि थोड़ा स्पष्ट कर दूं कि मैंने ये नहीं कहा कि हम एफएमडी मुक्त हो गए हैं, होने की प्रयास चल रही है, ये अभी शुरू हुई है, इसलिए हमने सारे देश के सारे आ, मतलब राज्यों को शामिल किया है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। ठीक।
पर जब हम कृषि कल्याण अभियान के अभियान की बात करते हैं तो इन जिलों में हमने कोशिश किया है कि जहाँ पर भी आ, मतलब टीकाकरण का ज़रूरी है हम वहाँ टीकाकरण कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जो केंद्र सरकार है टीकाकरण के लिए वित्त सहायता देती है, पर ये राज्य सरकार का भी बड़ा योगदान है इसमें, क्योंकि वो आफ्टर ऑल इम्प्लीमेंटेशन वही करते हैं।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
और मेवात के किसान खुद बताएंगे कि कि, कि कहाँ फील्ड लेवल में क्या हो रहा है।
ठीक है। हम्म।
हम लोग भी इसके ऊपर मॉनिटरिंग कर रहे हैं।
ठीक है, लेकिन जैसे चारे की उपलब्धता का सवाल उठाया गया, तो क्या किसानों को बताया गया कि हरे चारे की खेती भी वो साथ में करें? हमने देखा है कि हमारे देश में झिझकते हैं किसान हरे चारे को लगाने के लिए, वहीं सूखे चारे का भी जिक्र उन्होंने किया है। तो क्या कृषि कल्याण अभियान में इन तमाम चीजों की भी जानकारी किसानों को मुहैया कराई गई?
मैं बताऊं आपको कि जैसे हमने कहा कि आ, ये खेती में काफ़ी पिछड़े हैं यहाँ के लोग, तो इनको ये सारी ट्रेनिंग जो है हमारे कृषि विज्ञान केंद्र ट्रेनिंग का ही, ये बहुत अच्छी बात है कि हमारे देश में हर ज़िले के अंदर एक कृषि विज्ञान केंद्र है और वो पूरे वैज्ञानिक होते हैं, वहाँ पे हर तरह के एक्सपर्ट्स होते हैं, चाहे एनिमल हस्बेंड्री हो या खेती का हो या सॉइल टेस्टिंग हो, हर तरह के एक्सपर्ट होते हैं उसमें।
हम्म। दे रहे हैं जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो इसी वजह से इस प्रोग्राम को हमने कृषि विज्ञान केंद्रों के माध्यम से चलाया है। और दूसरी बात यह है कि जब जब खेती अच्छी होती है और उसमें लागत कम आती है तो सारी चीज़ें जो खेती में आ रही है उसमें दाना भी है, भूसा भी है। तो जब खेती अच्छी होगी तभी तो भूसा आएगा उसमें।
जी।
अगर खेती अच्छी नहीं है तो जानवरों के लिए क्या बचेगा उसमें।
हम्म हम्म।
तो हाँ, ये प्रयास रखा गया है कि उनको अच्छी उपज लेने के लिए ट्रेनिंग दी जाए और ट्रेनिंग दी जा रही है उनको।
जी।
और सॉइल टेस्टिंग भी इसलिए कराई गई है कि वैसे तो पूरे देश में सॉइल टेस्टिंग चल रही है, सॉइल हेल्थ कार्ड दिए जा रहे हैं और यहाँ पर तो हर किसान को सॉइल हेल्थ कार्ड मिल गया है नहीं, ये सुनिश्चित किया गया है।
हम्म। हम्म।
और लगभग 80% तक यहाँ के किसानों को सॉइल हेल्थ कार्ड मिल गया है।
जी जी।
तो जब खेती अच्छी होगी तो भूसा भी मिलेगा और अनाज भी मिलेगा।
जी। बिल्कुल। जी, चलिए इसी तरह से हमारी चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन फिलहाल वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा वाद संवाद, किसानों के कल्याण का अभियान यानी कृषि कल्याण अभियान। आप बने रहें Doordarshan किसान पर।
हम आ रहे हैं आपके गांव।
घूमते फिरते का कारवां पहुंच चुका है मथुरा में।
हम आ पहुंचे हैं कांगड़ा जिले में।
सामान्य ज्ञान के पूछेंगे सवाल।
वार्षिक पुष्कर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है?
इनमें से क्या जैविक रूप से नष्ट नहीं होता है? इसके लिए इनके पास चार ऑप्शंस हैं। देखें घूमते फिरते रविवार सुबह सात बजकर तीस मिनट पर।
क्या आप किसी बीमारी से परेशान हैं? चाहते हैं डॉक्टर की सलाह? तो हम हैं आपके साथ। बताएंगे आपको जीने की राह। समस्याएं आपकी, समाधान देश के मशहूर विशेषज्ञों के। घर बैठे बात करें देश के जाने माने डॉक्टरों से। हमारे लाइव प्रोग्राम स्वस्थ किसान में हर शनिवार शाम छह बजे से सात बजे तक।
ब्रेक के बाद Doordarshan किसान पर आपका फिर से स्वागत है। किसानों के कल्याण का अभियान यानी कृषि कल्याण अभियान अपने अंतिम दौर में है। किसानों की समृद्धि और सरकार की योजनाओं के बीच सेतु हमारे कृषि विज्ञान केंद्रों ने क्या किया और किसानों ने इनसे क्या सीखा, इस पर हम वाद संवाद को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन उससे पहले देखते हैं एक रिपोर्ट।
कृषि कल्याण अभियान एक ऐसा अनोखा अभियान है जिसमें केंद्र सरकार से मिलने वाले लाभों का प्रत्यक्ष अंतरण किया जा रहा है, जबकि अन्य कार्यक्रमों में किसानों को अन्य निकायों के माध्यम से सहायता प्रदान की जाती है। कार्यक्रमों में राज्य सरकारों का सहयोग और समन्वय भी है। इससे दोहरा लाभ ये हो रहा है कि किसानों को बिना किसी तीसरे माध्यम के सीधे मदद और सलाह मिल रही है, और दूसरा ये कि इससे किसानों को अपनी आय बढ़ाने और लागत कम करने के लिए नए उपाय आसानी से पहुंचाए जा रहे हैं। कृषि कल्याण अभियान की सक्रियता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इसमें संयुक्त सचिव स्तर के शीर्ष अधिकारियों को सीधे निगरानी का काम सौंपा गया है। इस अभियान में सीधी जनभागीदारी से किसानों के मध्य खेती को प्रगतिशील बनाया जा रहा है। कृषि कल्याण अभियान इस मामले में भी खास है कि प्रत्येक जिले के लिए एक लक्ष्य निर्धारित किया गया है और मॉनिटरिंग के जरिए ये देखा जा रहा है कि लक्ष्य के किस स्तर तक पहुंचा जा चुका है। इस अभियान में चयनित जिले के प्रदर्शन के आधार पर रैंकिंग की जा रही है। अब तक हुए काम के आधार पर आंध्र प्रदेश का कडप्पा और विजयनगरम जिला, गुजरात का दाहोद, उत्तराखंड का हरिद्वार जिला पहले स्थान पर बने हुए हैं, जबकि मध्य प्रदेश का राजगढ़ दूसरे और आंध्र प्रदेश का विशाखापत्तनम जिला तीसरे स्थान पर है। इस तालिका में अगर नीचे की तरफ दृष्टि डाली जाए तो 100 से कम वाली रैंकिंग में ओडिशा के 5 और झारखंड के 4 जिले शामिल हैं। 8 अगस्त तक संपन्न कार्य पर नजर डालें तो पता चलता है कि किसानों के मध्य पांच लाख छिहत्तर हजार तीन सौ चौसठ सॉइल हेल्थ कार्ड, दलहन तिलहन किट वितरण चार लाख सत्ताईस हजार आठ सौ इक्यावन, बागवानी कृषि वानिकी बांस पौध वितरण तीन लाख सत्तावन हजार तीन सौ इकसठ, नाडे पिट तेरह हजार पाँच सौ तेरह, बोवाइन टीकाकरण छह लाख चौदह हजार आठ सौ साठ, भेड़ बकरी टीकाकरण तीन लाख आठ हजार सात सौ इकहत्तर, कृत्रिम गर्भाधान चौहत्तर हजार पिछहत्तर और छह लाख सत्ताईस हजार पच्चीस प्रशिक्षण कार्यक्रमों को संपन्न किया जा चुका है। अभी अंतिम सप्ताह में प्रगति पथ पर आंकड़े और बढ़ेंगे।
तो अभी आपने रिपोर्ट देखी, अब रुख करते हैं कृषि कल्याण अभियान से जुड़े कृषि विज्ञान केंद्रों के वैज्ञानिकों का। तो आइए सबसे पहले रुख करते हैं उधम सिंह नगर के डॉक्टर चंद्रेश्वर तिवारी जी का और जानना चाहेंगे कैसा रहा आपका अनुभव।
इसमें जो महत्वपूर्ण बात थी कि हमको जिले के जो कृषि, पशुपालन और उद्यान के अधिकारी और कर्मचारी हैं उनके साथ तालमेल बिठा के काम करना था।
जी।
तो चूँकि सारी की सारी मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी और डेटा एंट्री की कृषि विज्ञान केंद्र को दी गई थी और प्रशिक्षण जो इसका एक महत्वपूर्ण अंग है, गृह विज्ञान उद्यान के लिए, मशरूम के लिए और हमारा जो मधुमक्खी पालन का है, तो ये काम हमने किया।
हम्म। हम्म।
इसके साथ साथ जो यंत्रीकरण है या नेडेप कंपोस्ट का है या बोवाइन वैक्सीनेशन का है, इसके लिए जो ज़िले के हमारे जो दूसरे साथी थे, चाहे कृषि के हों या पशुपालन के हों, उनके साथ वो लोग जो काम करते थे उनकी रिपोर्ट मंगाना और उसको अपलोड करना, ये सारा काम हम लोगों ने बड़े अच्छे तालमेल के साथ किया है।
हम्म। जी बिल्कुल।
जी।
और अब हम बात करेंगे मेवात से। डॉक्टर भरत सिंह यहाँ पर मौजूद है। मेवात जो कि 112 आकांक्षी जिलों में से एक है। तो ऐसे में बताएं डॉक्टर भरत की कैसा अनुभव आप लोगों का रहा, किसानों ने कैसी भागीदारी निभाई इसमें?
जी जी। आ, हमारे कृषि विज्ञान केंद्र को जिम्मेदारी दी गई कि हम अपने केंद्र के माध्यम से मेवात के किसान भाइयों को कृषि के क्षेत्र में दक्ष बनाएं और उनको जो है एक अच्छी खेती के गुण सिखाएं। उसमें हमने फोकस किया कि जो समेकित कृषि प्रणाली है उसमें विभिन्न पहलुओं को शामिल किया जाए, जिससे कि हमारे किसान भाई उन तकनीकों को समझ पाएँ।
जी। हम्म।
जैसे कि एक हमारे जो किसान हैं खेती करते हैं, खेती के साथ साथ में वो पशुपालन है, बकरी पालन है, मुर्गी पालन है, और खेती के मैं जैसे हम चारे की बात कर रहे थे, पूरे साल पशुओं को एक उन्नत किस्म का चारा मिले, ऐसा फसल चक्र वो अपनाएं जिससे उनको समय समय पर पशुओं के लिए एक अच्छा चारा मिलता रहे।
हम्म। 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 हम्म।
उसके साथ साथ में जो हमारे किसान भाई खेती करते हैं, खेती के साथ साथ में उनकी जो आमदनी पूरे साल एक समान बनी रहे, उनको रोजाना आमदनी प्राप्त हो, इस उद्देश्य से हमने अपने किसान भाइयों को इस अभियान के दौरान मधुमक्खी पालन के प्रति प्रेरित किया, खुम्ब की खेती के प्रति प्रेरित किया और अपने कृषि विज्ञान केंद्र में हमने एक जो है तीन दिन का तीन दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम का भी आयोजन किया।
जी। हम्म।
प्रशिक्षण के साथ साथ में वहाँ पर जो हमारे यहाँ पर प्रदर्शन इकाइयाँ हैं, विभिन्न प्रकार की जो प्रदर्शन इकाइयाँ हैं जो किसानों को वहाँ पर दिखाई गई, उसमें सिंचाई पद्धति है, माइक्रो इरिगेशन है और मशरूम उत्पादन से संबंधित हमारे कृषि विज्ञान केंद्र में इकाई है और वर्मी कंपोस्ट, नाडेप कंपोस्ट बनाने की जो तकनीकी है, वो सब कुछ उनको दिखाया गया।
ठीक है। हम्म। जी जी। हम्म। ठीक है।
उससे हमारे किसान भाइयों ने एक प्रेरणा ली और वो इस बात को समझ के गए कि जिस तरह से हमारे इस कृषि विज्ञान केंद्र में जो विभिन्न प्रकार की इकाइयाँ हैं, क्यों ना हम भी अपने स्तर पर अपने फार्म पर इस तरह की इकाइयों को हम शामिल करें, जिससे उनको जो है।
बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म हम्म। बिल्कुल, ये तो बहुत बेहतर है। और जानेंगे यहाँ के मेवात के किसानों से कि कितना लाभ उन्होंने लिया है इस कृषि कल्याण अभियान का। और साथ ही इस वक्त हमारे साथ कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय में उपायुक्त अभी मौजूद हैं, उनसे भी हम जानते हैं कि ये जो कृषि कल्याण अभियान है इसके अंतिम दौर में हम प्रवेश कर चुके हैं और अब तक जो प्रतिक्रियाएं तमाम जगहों से आ रही है वो किस तरह की आ रही है।
जैसे कि अभी हमने बात किया है कि पशुपालन का महत्व देखते हुए जो कृषि कल्याण अभियान में जो पशुपालन के लिए जो प्रोग्राम रखे गए हैं, फॉर एग्जांपल जैसे मुंह मुंह पका खुर पका रोग के लिए बचाव के लिए जो टीकाकरण करना है, और इसका हमें क्योंकि सबको पता है कि पशुओं में बीमारी एक सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट है उत्पादन को रोकने के लिए, तो ये जैसे मुंह पका खुरपका रोगों का अगर हम सौ परसेंट या अब कुछ एक हर्ड इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए टीकाकरण करते हैं तो ये पशुओं में रोग आएगा नहीं और इसमें उत्पादन बढ़ेगा।
हम्म। जी जी। हम्म। हम्म। जी।
वैसे ही जो भेड़ बकरी के लिए भी पीपीआर नाम का जो रोग है उसके लिए भी अभियान चलाया जा रहा है।
हम्म।
और इसके अभी जो रिपोर्ट्स हमारे पास है इसके हिसाब से देखा गया तो वैक्सीनेशन जो है टीकाकरण बड़ा अच्छा चल रहा है।
जी बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छी बात है। और अब रुक करते हैं डॉक्टर कविता बिष्ट का। आपसे भी जानना चाहूंगी कि कृषि कल्याण अभियान में महिलाओं को खास तौर पर जोड़ा गया है, तो कैसी रही महिलाओं की भागीदारी और महिला वैज्ञानिक होने के नाते किस तरह से संवाद स्थापित करना रहा और किस तरह की जानकारी या किस तरह की दिलचस्पी महिला किसानों ने दिखाई?
कृषि कल्याण अभियान के दौरान गृह वाटिका पर भी प्रशिक्षण दिया गया, जिसमें हमारी कोशिश रही कि हम ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं को सम्मिलित कर सकें और उनको बताएं कि जो उनके घर के आसपास जितनी भी ज़मीन अवेलेबल है उस पर वो छोटी सी गृह वाटिका लगाएं, जिसमें वो विभिन्न तरह के फलों के पौधे और सीज़न में होने वाली सब्जियां लगाएं, ताकि घर से ही उन्हें ताज़े फल और सब्जियां मिल जाएं।
ठीक है। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
क्योंकि देखा गया कि वहाँ पे अनाज का, दालों का, बाकी जो फूड ग्रुप्स हैं वो तो वो लोग ले रहे हैं, लेकिन उनकी थाली में फल और सब्जियों का समावेश कम पाया गया, जिसकी वजह से विटामिन्स और मिनरल्स की कमी हो सकती है।
ठीक है। हम्म हम्म।
तो उनको बताया गया कि विटामिन्स और मिनरल्स की क्या महत्ता है और फल और सब्जी आपको ये न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कर सकते हैं।
हम्म।
तो आप एक छोटी सी गृह वाटिका लगाकर अपने इन फलों और सब्जियों को सम्मिलित करें और विटामिन्स और मिनरल्स से होने वाली जो कमियां आपके शरीर में होती हैं वो दूर हो सके।
हम्म। बिल्कुल, यानी कि संतुलित आहार उन्हें मिल सके इसके लिए वो क्या कर सकते हैं, इसके लिए भी प्रशिक्षण दिया गया। आइए अब रुक करते हैं किसानों का और उनसे जानते हैं कि जिस तरीके से कृषि कल्याण अभियान चलाया जा रहा है, उन्हें तमाम जानकारियां दी जा रही है, इसका लाभ वो किस तरह से उठा रहे हैं। आइए इनसे जानते हैं, अपना अनुभव बताइए।
हम मेवात से आए हैं और मेवात जो है देश का सबसे पिछड़ा हुआ डिस्ट्रिक्ट है। नीति आयोग के द्वारा चयनित किया गया है और हमें जो है डॉक्टर्स की टीम जो कृषि विज्ञान केंद्र सिकोपुर की जो टीम गई थी, उन्होंने बाग लगाने के लिए प्रेरित किया और हर गांव में 25 गांवों में किसानों को पाँच पाँच पौधे बांटे।
हम्म। जी।
तो हम जो है नीति आयोग से, भारत सरकार से आगे ये मांग करते हैं कि हमें हर गांव में उन्हीं 25-25 किसानों को एक एक एकड़ में बाग लगवाया जाए, क्योंकि मेवात के अंदर पानी की बहुत भारी कमी है।
हम्म।
बाग लगा करके हम जो है कम पानी में भी खेती कर सकते हैं और ज़्यादा मुनाफा ले सकते हैं।
हम्म, ठीक है।
Thank you.
डॉक्टर मल्होत्रा कुछ कहना चाहेंगे इस पर या वंदना जी? हम्म।
ये बड़ी अच्छी बात है क्योंकि हमारे उत्साही किसान जितने बड़े अच्छे परिणाम बता रहे हैं और और इस बात का जो मैं बताना चाहूँगा कि अगर किसान बड़े क्षेत्र में भी अगर आपने इस प्रकार का बगीचा लगाना चाहता है तो पहले से ही हमारा जो राष्ट्रीय बागवानी मिशन है उसके तहत उसके अंदर जो है इसका प्रोविज़न है और उस योजना का लाभ किसान उठा सकते हैं और अपने जो ज़िले के जो उद्यान अधिकारी हैं उनसे संपर्क स्थापित करें और उसकी जो पूरी विस्तृत जानकारी ले लें और उसमें जो है पूरी सहायता मिलती है और उस सहायता का जो है लाभ किसान उठा करके अपना नए बगीचे लगा सकते हैं और बिल्कुल अभी सही समय भी है इस टाइम में नए बगीचे लगाने का।
हम्म। जी। हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। ठीक है, वंदना जी को जोड़ना चाहती हैं आप इसमें?
देखिए, चूँकि खेती बहुत पिछड़ी है यहाँ की, तो किसानों को मेरा ये सुझाव हुआ कि इस क्षेत्र में कम लागत की जो खेती है हमारी ऑर्गेनिक Farming करनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये ऑर्गेनिक Farming उनके लिए बहुत अच्छी है क्योंकि पशुपालन भी वो करते हैं और उसमें एक ऑर्गेनिक Farming एक लेबर इंटेंसिव है, उसमें लेबर करना पड़ता है, तो जो वो अपनी खेती स्वयं करते हैं इसलिए उनके लिए बहुत अच्छा है कि वो ऑर्गेनिक Farming करें।
जी। हम्म। हम्म।
सॉइल टेस्टिंग तो सभी की कराई ही दी गई है और आपके जो पशु हैं उनका भी आप पालन अच्छे से करिए।
हम्म।
जो आपकी रेगुलर इनकम है, जो गोबर जिसे ब्लैक गोल्ड कहते हैं, अगर उसका सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे, जो पंचगव्य बनता है उसका इस्तेमाल करके कैसे कंपोस्टिंग करके अगर उसका खेती में इस्तेमाल करेंगे तो लागत बहुत कम होगी और उपज बहुत अच्छी होगी और पानी बहुत कम लगता है, क्योंकि पानी की एक समस्या है।
हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। जी। चलिए, तो पशुपालन का आपने जिक्र किया है, पशुपालन भी खूब करते हैं इस क्षेत्र के किसान, जान लेते हैं कि पशुपालन से जुड़ा किस तरह का आप लोगों को जानकारी मिली है जिससे आप लोगों को लाभ हुआ है। कौन बताना चाहेंगे पशुपालन से जुड़े अपने अनुभव के बारे में?
पशुपालन में एक हमें सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा मिला वो ये मिल रहा है कि गांव-गांव में ही जाकर हमारे पशुओं की देख रेख की जा रही है।
हम्म।
पहले ये ऐसा कुछ नहीं था और और भी बहुत सा कुछ है, जैसे कि एक डॉक्टर साहब हमारे गांव में गए, एक हमें नाडेप किट के बारे में बताया कि इससे हमें खाद का कितना वो फ़ायदेमंद खेती कर सकते हैं इससे, और भी बहुत कुछ था।
हम्म। जी जी बिल्कुल। उपमन्यु बसु जी कुछ और कहना चाहेंगे आप?
मैं पूछूंगा इनसे कि टीकाकरण के बारे में कुछ बताएं,
हम्म। जी बिल्कुल, टीकाकरण के बारे में भी जानकारी दी गई है, तो इसका लाभ कैसा मिल रहा है आपको, ये जानकारी कितने आपके लिए फायदेमंद रही है, कोई बताना चाहेंगे?
कुछ बताएंगे?
सर टीकाकरण के हमारे लिए बहुत फ़ायदा मिल रहा पशुओं में बीमारी नहीं है किसी भी चीज़ की और डॉक्टर टाइम पर एक देख कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी जी बिल्कुल। बताएं उपमन्यु बसु जी, जो पशु स्वास्थ्य है वो तो बहुत महत्वपूर्ण है, टीकाकरण की जानकारी काफी दी गई है और कृत्रिम गर्भाधान को लेकर भी काफी जानकारी दी गई है। पशुपालन से जुड़ी और क्या महत्वपूर्ण लाभ कृषि कल्याण अभियान के जरिए किसानों को हुआ है?
जैसा मैंने पहले भी कहा था कि टीकाकरण एक बहुत ही ए, मतलब इम्पोर्टेंट चीज़ है।
जी जी।
इसके साथ साथ स्वच्छता पालन, स्वच्छता को बरकरार रखना, क्योंकि क्या होता है कि स्वच्छता अगर रहे तो रोग कम होंगे,
हम्म। जी।
है ना। तो उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान मुझे लगता है देना चाहिए, क्योंकि छोटे किसानों जो आप खुद जानवर पालते हो, इसको अगर स्वच्छता को, जैसे हम किसी के मान लो घर जाते हैं तो जूते उतार के जाते हैं, है ना, ताकि बाहर की मिट्टी धूल ना पड़े। वैसे ही जहाँ जानवर रखे जाते हैं उनके वहाँ भी अगर स्वच्छता हम रखें, ना कि जानवर को गोबर में रखें, तो मुझे लगता है काफ़ी और ये अच्छा रहेगा।
जी। हम्म, हम्म। जी बिल्कुल। डॉक्टर चहल, यहाँ पर आपसे जानना चाहेंगे कि कृषि विज्ञान केंद्र बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है कृषि कल्याण अभियान में, लेकिन इसमें जो इनकी प्राथमिकताएं हैं वो क्या क्षेत्र के हिसाब से अलग-अलग भी है?
हाँ, हर जिला में जो खेती और पशुपालन उसकी आवश्यकताएं अलग अलग हैं, लेकिन इस जो कार्यक्रम में जो जो है एक तरह के जो बिंदु जो लिए गए वो इसलिए थे कि भाई सभी में जो है एक तरह का काम हो, मॉनिटरिंग करने में आसानी हो, इस तरह की बात थी।
जी जी। हम्म। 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 जी। हम्म।
इस पूरे कृषि कल्याण अभियान में केवीके ने जो अगुवाई की भूमिका निभाई है उसमें हमें लगभग तीन बातें जो है उभर के आई हैं हमारे सामने, और आगे की हमारी जो प्लान होगी वो इसके ऊपर जो है हम बना सकते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
नंबर वन, पहली बात तो ये है कि केंद्र सरकार की और राज्य सरकार की बहुत सारी योजनाएं हैं, हर विभाग अपनी अपनी योजनाएं चलाता है अपने अपने ढंग से, लेकिन इस अभियान के माध्यम से क्या हुआ कि ये सभी योजनाएं एक तरह से जुड़ गई और सभी योजनाओं के को लेकर के हम किसानों के पास पहुंचे तो उनकी भागीदारी इसमें बढ़ी है।
हम्म। जी। हम्म।
दूसरी बात ये हुआ कि जो एक तो सभी योजनाओं का तालमेल हुआ, दूसरा जो है कोलैबोरेशन हुआ राज्य सरकार का और केंद्र सरकार का।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
कुछ राज्य सरकार की ऐसी जो है योजनाएं हैं जिनमें कुछ किसानों के लिए प्रावधान है, कुछ केंद्र सरकार की योजनाएं हैं।
जी।
तो हमें किसानों को ये बताने का मौका मिला कि किस योजना में जो है कौन सा लाभ जो है किसानों को दिया जा सकता है।
हम्म।
और कुछ जैसे जो है मान लिया अभी बागवानी की बात आ रही थी, तो बागवानी के बारे में जो है राज्य सरकार भी अपना काम करती है और भारतीय भारत सरकार की भी योजनाएं हैं, तो दोनों में से किसान को सब्सिडी वगैरह किस योजना में कितनी मिल सकती है, इस तरह की जानकारी भी किसानों के लिए काफ़ी लाभप्रद हुई है और किसान आगे आ रहे हैं अपने काम के लिए।
जी। हम्म हम्म। ठीक है। हम्म हम्म। जी। बिल्कुल।
तीसरा फायदा ये हुआ।
चलिए इसी के साथ अब ब्रेक का वक्त हो गया है। ब्रेक पर जाने से पहले एसपी सिंह जी कोई संक्षेप में आप टिप्पणी करना चाहें तो।
सबसे पहले तो ये कि सारा दारोमदार इस पूरे अभियान का कारो केबीके पर था, कृषि विज्ञान केंद्र पर था, लेकिन ये सिर्फ अकेले केबीके के बस की बात नहीं है।
हम्म। जी जी बिल्कुल। हम्म।
देश इतना बड़ा है और हर जिले में एक या दो केबीके हैं, बहुत कम में दो दो हैं, बाकी एक एक जिले में एक एक जिले में एक एक केंद्र है और उस केंद्र में जो संख्या है वो बहुत सीमित है।
हम्म।
हर ब्रांच के एक एक दो दो साइंटिस्ट हैं और गिनती के 20 से ज्यादा 25 से ज्यादा संख्या नहीं है।
हम्म। हम्म।
और एक डिस्ट्रिक्ट का जो एक डिस्ट्रिक्ट में कम से कम 8 से 10 ब्लॉक हैं। अब जा समझिए कि पूरे स्टेट का किसी भी राज्य में मोस्टली ज्यादातर राज्यों में जो एक्सटेंशन का काम है, विस्तार का काम है, जो सरकार की योजनाओं का या वैज्ञानिकों की बातों का या
जी। हम्म। हम्म।
प्रयोगशालाओं से जो निकली हुई चीजें हैं, वो जो किसानों तक पहुंचाने वाली प्रणाली है वो प्रणाली लगभग फेल सी है।
जी।
अगर उस प्रणाली के अगर वो प्रणाली ही नहीं है तो ये ये केबीके के बस की बात नहीं हो सकता। इस अभियान के दौर पर लोगों को तक बात पहुंची हो, किसानों तक बात पहुंचाने की कोशिश तो की गई है, सरकार ने कोशिश की पहुंचा दी है, लेकिन ये कितने दिन सस्टेनेब इस, इसके सस्टेन होने की जरूरत है, इसको स्थिरता प्रदान करने की जरूरत है कि ताकि ये तालमेल बना रहे, सतत प्रक्रिया के तौर पर होना चाहिए।
हम्म। हम्म। ठीक। हम्म।
किसानों को हर घड़ी हर सीजन में हमेशा उनकी जानकारी में ये बात पहुंचाने की एक जो प्रणाली थी उस प्रणाली को मजबूत करने की जरूरत है।
जी जी। हम्म। बिल्कुल, तो ये जो जानकारी पहुंचाने की कोशिश की गई है, ये तालमेल आगे भी बना रहना चाहिए, ये कहना है। और इसी के साथ वक्त हो चला है एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा वाद संवाद, किसानों के कल्याण का अभियान यानी कृषि कल्याण अभियान। आप बने रहें Doordarshan किसान पर।
किसानों से होंगे सवाल, देंगे सटीक जवाब तो जीतेंगे किसान कप। किसानों का खुला मंच, नजर रहेगी कृषि वैज्ञानिकों की।
देखिए किसान प्रश्न मंच, गुरुवार रात 10 बजे।
क्या सोचते हैं वो जिन्हें चुना आपने? जो आपके हित में है उसे जाना आपने। पूछेंगे हर वो सवाल जो रखता है आपसे सरोकार। बताएंगे आपको आखिर क्या हैं आपके अधिकार। हर सवाल, हर उलझन को सुलझाएंगे हम विशेषज्ञों के संग Doordarshan किसान के खास कार्यक्रम।
विचार विमर्श, शुक्रवार रात 10 बजे।
ब्रेक के बाद Doordarshan किसान पर आपका फिर से स्वागत है। किसानों के कल्याण का अभियान यानी कृषि कल्याण अभियान पर हम वाद संवाद के अंतिम दौर में पहुंच गए हैं और इस बातचीत को हम आगे बढ़ाते हैं। मेवात के बहुत सारे किसान यहाँ पर मौजूद है, साथ ही विशेषज्ञ मेहमान भी हमारे साथ इस कार्यक्रम में। तो आइए इस संवाद को आगे बढ़ाते हैं और कुछ सवाल अगर किसान पूछना चाहें यहाँ पर मौजूद किसानों से तो कुछ सवाल ले लेते हैं। तो बताएं, कोई सवाल पूछना चाहेंगे आप यहाँ पर मेहमानों से? हम्म।
हाँ जी, ये ये पूछना चाहते हैं जी, अब जो आप उन्हें खड्डा खुदवाए थे जी और आप उन्हें टीके भी लगवा रहे हैं, तो उनके बारे में जो आपने कही है वो सभी भाइयों को समझ में भी आई है और वो काम सही भी है।
हम्म। हम्म।
तो इसमें ये है जी, आप जो अब आगे जो काम चल रहा है उसको हम इससे इनसे पूछते रहेंगे और ये हमको बता देना चाहिए।
जी बिल्कुल, यानी कि वही बात जो ब्रेक पर जाने से पहले एसपी सिंह जी ने कही थी कि ये जो तालमेल है ये बना रहना चाहिए, तो इस पर कोई टिप्पणी करना चाहेंगे? जी वंदना जी बताएं।
देखिए, ये जो नाडेप पिट बनवाए गए हैं ये इसलिए कि क्योंकि गांव में भी स्वच्छता रहनी चाहिए। एक पहली आवश्यकता है स्वच्छता रहनी चाहिए। दूसरी सबसे बड़ी आवश्यकता है कि इतने ज़्यादा फसल के अवशेष होते हैं या वीड्स होते हैं, ये सब चीज़ें तो उपलब्ध हैं, लेकिन उसका खेती में सही इस्तेमाल नहीं हो पाता है।
हम्म।
तो इसलिए ये जो नाडेप पिट या वर्मी कंपोस्ट पिट इसीलिए किया गया है कि जो भी फसल अवशेष हैं आप किसान के पास या जानवरों के नीचे की जो बिछावन है, ये सब चीज़ों का किस तरह से अच्छी कंपोस्ट में बनाया जा सके, इसलिए ये नाडेप पिट बनवाए जा रहे हैं।
और इसको बनाने के साथ साथ भरें भी। उसमें जब तक आप कंपोज जो कंपोस्टिंग करने के लिए मटेरियल नहीं डालेंगे, जो अवशेष है नहीं डालेंगे, तो कैसे आपको खाद मिलेगी।
जी, जी।
दूसरी बात यह है कि हमने इस प्रोग्राम के साथ में एक जो वेस्ट डिकम्पोजर का टीका होता है, जो वो भी सभी किसानों को फ्री में उपलब्ध कराया है।
हम्म। हम्म। जी।
इस, इसका सारा खर्चा जो है वो केंद्र सरकार ने वहन किया है और आप सबके यहाँ पहुँच गया है। तो छः लाख से ज़्यादा टीके अभी तक जा भी चुके हैं। तो उसको इस्तेमाल करने का तरीका भी कृषि विज्ञान केंद्र बता रहे हैं, वो बहुत सरल तरीका है और एक बार जिस भी किसान को वो मिल जाएगा तो वो हमेशा वो बनाता रहेगा।
हम्म।
और एक संक्षेप में मैं फिर से बता देती हूँ कि वो जो टीका दिया गया है, जो एक बीस रुपए की शीशी है वेस्ट डिकम्पोजर की, उसमें सौ लीटर पानी में अगर हम दो किलो गुड़ का घोल मिला देते हैं तो वो शरबत बन जाता है।
जी।
उसमें उस टीके को लकड़ी से सारा गिरा देते हैं और उसके बाद उसे मिलाते हैं, किसी डंडे से मिलाते हैं और ढक देते हैं।
हम्म।
तो दो तीन दिन में जब देखेंगे तो उसका एक तो रंग भी बदल जाता है और उसमें महक भी एक आने लगती है।
ठीक। हम्म, हम्म। जी।
तो इसको इस्तेमाल आप करिए।
और कृषि विज्ञान केंद्र की तरफ से इसका प्रशिक्षण दिया जा चुका है, आगे भी जानकारी ले सकते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल दिया जा रहा है और जो पढ़े लिखे हमारे किसान भाई वो यूट्यूब में भी देख सकते हैं और हमारी जो गाजियाबाद की टीम भी गई है।
जी, जी। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। चलिए कुछ और किसानों से यहाँ पर बातचीत कर लेते हैं, कुछ और सुझाव या कोई सवाल पूछना चाहेंगे यहाँ पर तो पूछ सकते हैं। जी।
प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत जो ड्रिप सिंचाई जो होती है उसमें जो है मेवात के किसानों को 60 से 70 परसेंट सब्सिडी दी जा रही है और बाकी हरियाणा के डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं वहाँ पे पिचासी परसेंट सब्सिडी दी जा रही है, जबकि मेवात जो है सबसे पिछड़ा हुआ जिला है पूरे भारत का।
हम्म। हम्म, हम्म।
ये नीति आयोग ने जो है चिन्हित किया है। तो मेवात के लोगों के साथ ऐसा क्यों किया जा रहा है, ये हम पूछना चाहते हैं आप सभी साइंटिस्ट, डॉक्टर्स और Doordarshan चैनल के माध्यम से।
डॉक्टर मल्होत्रा, आप क्या कहना चाहेंगे इस बात पर? हम्म।
कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत हम लोग जो है माइक्रो इरिगेशन को पर ड्रॉप मोर क्रॉप को प्रमोट किया जाता है और इसमें दो प्रकार के इसमें जो है एक वर्ग रखे गए हैं। एक जो रखे गए छोटा किसान, छोटे और मंझले किसान, दूसरा एक ऐसे हैं जो बड़े किसान हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार की जो सब्सिडी का जो एक तरीका रखा गया है कि जो हमारे छोटे और मंझले किसान हैं उनको जो सब्सिडी है वो ज़्यादा मिले।
हम्म।
तो अभी जो नई गाइडलाइन मार्गदर्शिकाएं जो बन के आई उसमें छोटे किसानों को, मंझले किसानों को जो है ज़्यादा सब्सिडी का प्रावधान रखा गया है। शायद हमारे किसान भाई को जो है पूरी जानकारी इस बात की नहीं है और इसमें इस तरह का कोई भी ऐसा भेदभाव नहीं किया जाता। और उसमें मेवात का क्षेत्र भी आता है, उसमें भी 45% सब्सिडी दी जाती है, जबकि अन्य क्षेत्रों में, में आप अगर देखेंगे तो उसमें 35% सब्सिडी है। तो 45% की सब्सिडी जो है वो रखी गई है इसमें जितने भी इस प्रकार के जो क्षेत्र हैं जहाँ पर छोटे किसान हैं और मंझले किसान हैं, और बड़े किसानों को जो है वो थोड़ा रखा गया है उसके लिए।
जी। हम्म।
तो इस प्रकार का कोई भी भेदभाव नहीं रखा जाता और किसान जो है इस प्रकार के मन में ना रखे, क्योंकि उसके लिए जो है सभी प्रकार, सभी किसान जो है एक, एक तरह से एक साथ एक बराबर है।
ठीक। हम्म। जी बिल्कुल, यानी कि किसी भी तरह का भेदभाव किसी भी किसान के साथ नहीं रखा जाता है। खैर, बातचीत को आगे बढ़ाते हैं और उपमन्यु जी आपसे ये जानना चाहेंगे कि इस अभियान में पशुपालन को लेकर जो बातें शामिल की गई है, इसे देखते हुए पशुपालकों के लिहाज से आप किस तरह के लाभ की उम्मीद कर रहे हैं?
जैसे कि मैंने बताया था पहले ही कि टीकाकरण करें ताकि जानवर को, जानवर रोग मुक्त रहे।
जी।
यदि जानवर रोग मुक्त रहेगा तो किसान की आमदनी जो है, चाहे वो दूध हो या कुछ और, जैसे आपके जो मुर्गी वगैरह है उसके
भेड़ बकरी।
हम्म हम्म।
अंडे, तो इसके जो है लाभदायक तो रहेंगे और इनकी जो आमदनी है वो भी बढ़ेगी।
जी जी। हम्म।
मगर अगर रोग में जो हम लोग कहते हैं ना कि अंग्रेज़ी में कहते हैं डिस्पोजेबल इनकम, कहने का मतलब है कि मेरी आमदनी तो वही की वही है, मगर मेरा खर्चा ज़्यादा जा रहा है, क्योंकि रोग मुक्त करने के लिए आपको खर्चा करना पड़ेगा।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर टीकाकरण कर दें और रोग ना हो तो उतना खर्चा आपको बच जाएगा, तो वो खर्चा आपकी सेविंग हो जाएगी और उससे आप आगे कुछ और लगा सकते हैं।
हम्म हम्म। जी।
ये पर इसके लिए जो मैंने कहा कि दो चीज़, एक तो टीकाकरण, दूसरा स्वच्छता।
हम्म। जी बिल्कुल, इन बातों का ध्यान रखना जरूरी है। डॉक्टर चहल, आपसे मैं जानना चाहूंगी कि कृषि कल्याण अभियान जैसा जो अभियान है जिसमें सीधा संवाद होता है केवीके के वैज्ञानिकों के साथ किसानों का एक बड़े पैमाने पर, तो ऐसे में किसानों की तरफ से भी कई जानकारियां लेने की जो चाहत है वो सामने उभर कर आती है, तो ऐसे में क्या जो केवीके है उसकी प्राथमिकताओं में भी किसी तरह का बदलाव या कामकाज के तरीकों में आगे के लिए इससे कुछ सबक लिया जाता है कि किस तरह की जानकारियां किसानों को ज्यादा चाहिए?
हाँ, ये क्योंकि किसानों की भागीदारी जो जो बढ़ती है, वो अपनी उनकी जो जो ज़रूरतें हैं उनके बारे में जब हमारे को पता लगता है तो केवीके के प्रोग्राम में भी बदलाव जो है लाया जाता है, क्योंकि जो जिसकी जो है जानकारी जिसको ज़्यादा चाहिए वो उसी जानकारी के ऊपर ज़्यादा प्रोग्राम रखे जाते हैं, पहली बात।
जी जी। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
दूसरा जो है, मैं किसान भाइयों से ये कहना चाहूँगा, इस कार्यक्रम में हमें और ज़्यादा बल मिला है इस बात को कि किसान अपना संगठन बनाए।
हम्म। जी। हम्म।
जो मान लिया जो है कुछ भेड़ बकरी पालने वाले किसान हैं तो वो अपना एक समूह बनाए, क्योंकि समूह को जानकारी देना बड़ा आसान होता है।
ठीक है। हम्म।
किसान भाई एक मान लिया कोई अच्छा किसान है, उसको सभी जानकारी मिल गई तो वो सभी अपने दूसरे साथियों में भी उसको जो है बांटेगा। ऐसे ही मान लिया जो है गेहूं उगाने वाले किसान हैं, उनका एक समूह बने और उसकी बिक्री कहाँ करनी है, कैसे करनी है, ये भी जानकारियाँ जो है वो जुटाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ तभी जो है मिल पाएगा जब वो समूह में जो है मिलकर के काम करेंगे।
हम्म। हम्म। जी।
और अपनी बातों को अच्छी तरह से जो है राज्य सरकार के पास, केंद्र सरकार के पास, कृषि विज्ञान केंद्र के पास, सभी के पास जब समूह में जो है बातचीत होती है, जब भागीदारी बढ़ती है तो सभी जो है और ज़्यादा अच्छी तरह से काम करने का सरकारों को भी मौका मिलता है।
हम्म। हम्म। जी।
बिल्कुल। और डॉक्टर मल्होत्रा जानना चाहेंगे कि ये जो अभियान चलाया गया है कृषि कल्याण अभियान, इससे किसानों की आमदनी दुगनी करने में किस तरह से मदद मिलेगी?
जैसे कि आपको मैंने पहले भी बताया कि इसमें नौ बिंदु की जो पहचान की गई है, वो नौ बिंदु अपने आप में किसानों की आमदनी को दुगना कैसे किया जाए उससे जुड़े हुए हैं।
हम्म। जी।
जब भी हम किसानों की आमदनी को दुगना करने की बात करते हैं तो हम पहली सिफारिश ये करते हैं कि किसान जो है अपनी उसमें लागत को कैसे कम करे, कि कम जो लागत आए उसको खेती में।
हम्म।
तो उसके लिए हम कहते हैं कि जैसे अपनी मिट्टी की जांच करवाए और जितने भी हम उसके पास संसाधन उपलब्ध हैं उनका समुचित प्रयोग करे और उसके साथ साथ जो क्रॉपिंग इंटेंसिटी है, फसल सघनता बढ़ाए और इसमें इंटरक्रॉपिंग सिस्टम जिसमें हम समेकित कृषि प्रणाली है उसको अपनाए, साथ साथ में जितने भी कृषि से जुड़े हुए जितने भी व्यवसाय हैं उनको साथ में लें, मधुमक्खी पालन है, मशरूम की खेती है।
हम्म। ठीक। हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। बिल्कुल, तो इससे आमदनी उनकी जरूर बढ़ेगी। एक एक टिप्पणी और मैं ले लूं, वक्त की कमी है। वंदना जी, 15 अगस्त तक कृषि कल्याण अभियान पूरा हो जाएगा, तो इसका जो अनुभव रहा या जो सबक इसमें मिले हैं उसको लेकर आगे कैसे बढ़ा जाएगा?
देखिए, इसमें जो जो विभिन्न का लिए गए हैं, प्रोग्राम लिए गए हैं, इसको इसमें इस बात का विशेष ध्यान रखा गया कि जो कृषि विज्ञान केंद्र तो ज़िले में है ही, लेकिन वो अकेला सब काम नहीं कर सकता है, तो इसलिए हमने जो हमारे जो डायरेक्टरेट्स हैं उनके स्टाफ को भी लगा के उनकी भी उनको भी इसमें शामिल किया गया है।
हम्म। जी, जी। हम्म। हम्म।
वो प्रोग्राम्स हम लोगों ने डायरेक्ट फंडिंग करी है इसमें, जिससे कि किसानों तक, जैसे नाडप पिट है, सात हज़ार का पिट है एक किसान को मिल रहा है, तो इनको आगे बढ़ के आना चाहिए और इसका सही इस्तेमाल लेना चाहिए।
हम्म। ठीक।
वर्मी कंपोस्ट जो ये वर्मी कंपोस्ट लें या नाडप पिट लें या फिर जो वेस्ट डिकम्पोजर है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका पूरी तरीके से केंद्र सरकार ने किया हुआ है, तो इसका पूरा लाभ लेंगे तो हमें लगता है कि इस तरह के प्रोग्राम चलाने में और जो इस तरह के पिछड़े किसान हैं उनको ऊपर लाने में बहुत मदद मिलेगी।
जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म। बिल्कुल। आ, क्या यही उम्मीद है एस पी सिंह जी, आकांक्षी जिले जो हैं उन्हें कितना लाभ होगा, इन किसानों को कितना लाभ होगा कृषि कल्याण अभियान से?
इस देखिए, मैंने कहा शुरू में भी कहा, बीच में भी कहा, कृषि कल्याण अभियान एक प्रक्रिया है, एक शुरू हुआ, इसका यह मतलब नहीं कि यह खत्म भी हो जाए, और लेकिन केंद्र सरकार यह लगातार चलाए रखे यह भी संभव नहीं है।
हम्म। जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म।
केंद्र सरकार के जिम्मे जो काम है, जो मुझे समझ में आया इस पूरी चर्चा के दौरान, कि जो डिमांड सप्लाई गैप है पशु चिकित्सकों का, साइंटिस्ट्स का, और जो हमारे इसको पैदा करने वाले, इसको जनरेट करने वाले इस तरह के इंस्टीट्यूशंस होने चाहिए, उसे बनाने की जरूरत है ताकि हमारे साइंटिस्ट तैयार हों, हमारे पशु चिकित्सक तैयार हों, वो मैन पावर तैयार हो जो गांवों में जाए, लोगों को बताए कि क्या जानकारी होगी।
हम्म। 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 हम्म।
नंबर एक।
हम्म।
नंबर दो, कि राज्य सरकारों की जिम्मेदारी ज्यादा है, केंद्र सरकार जितना कर रहा है हमें लगता है कि अपनी जिम्मेदारियों से कई गुना ज्यादा कर रहा है।
हम्म। ठीक है। हम्म।
जरूरत है ये सब करने के साथ साथ राज्य सरकारों को इस बात के लिए तैयार करना और इंसेंटिव देना राज्यों को कि वो अपनी प्रणाली को तैयार करें, अपने जो एक्सटेंशन प्रणाली है या उनकी मैन पावर की कमी है उसको तैयार करने की, कि ताकि वो गांव तक जाए और वो जानकारी सेंट्रल गवर्नमेंट का जेएस लेवल का अफसर जाके डिस्ट्रिक्ट में जानकारी दे।
जी, बिल्कुल। हम्म। ठीक। हम्म। जी। हम्म।
बेहतर है कि उनका जो जिला कृषि अधिकारी है, जिला पशु चिकित्सक अधिकारी है, वो जाके जानकारी लोगों को दो, किसानों तक पहुंचाए।
ठीक है। हम्म।
कृषि विज्ञान केंद्र सिर्फ बैठ के, कृषि विज्ञान केंद्र का हमें लगता है कि अत्यधिक दोहन हो रहा है, जितना जो उसका काम है वो काम नहीं कर रहा है। मैं फिर कह रहा हूं, जो उसका काम है वो नहीं कर रहा, वो उसका काम था एक मॉडल के तौर पर बनाना, ताकि राज्य के पूरे जिले के किसान आके उसको देखें कि ये खेती कैसे होती है, ये कैसे होता है, उसको समझाएं, बताएं कि ये कैसे होता है।
हम्म। ठीक है। हम्म।
लेकिन ये काम कर रहा है इंप्लीमेंटेशन का। अब राज्य सरकारों के साथ मिलकर जिस तरह से तालमेल बना के काम कर रहे हैं, निश्चित रूप से एक कदम पुशअप की जरूरत तो है।
चलिए। हम्म हम्म। ठीक है, तो केंद्र सरकार अपनी तरफ से पहल कर रही है, राज्य सरकारों को भी इसमें साथ देना होगा। वक्त की कमी है और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार किसानों की आमदनी दुगनी करने के लिए हर संभव कोशिश कर रही है। कृषि कल्याण अभियान सबका साथ सबका विकास करने की प्रधानमंत्री श्री मोदी की सोच का आईना है, ताकि पिछड़े यानी आकांक्षी जिलों के किसान भी अपनी आय दुगना करने के लिए दमखम के साथ आगे बढ़े। हम होंगे कामयाब, इस उम्मीद के साथ मुझे आज का वाद संवाद यहां समाप्त करने की दीजिए इजाजत। कार्यक्रम में भाग लेने के लिए सभी मेहमानों और किसानों का बहुत बहुत आभार। अब मिलते हैं अगले सप्ताह फिर किसी नए विषय पर करने वाद संवाद। आप बने रहें Doordarshan Kisan पर। नमस्कार।